चैनल में हार्दिक स्वागत है। इससे पहले के वीडियो में हम लोग डिटेल वैकेंसीज के बारे में बात किए थे और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात किए थे कि झारखंड में टीचर बनने के लिए जो नया नोटिफिकेशन रिलीज हुई है उसमें आपका टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है और आपका योग्यता क्या होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए। सेकंड जो सबसे ज़्यादा कमेंट आया, जो ज़्यादा डाउट था, वो एज लिमिट को लेकर डाउट था। तो हम लोग इस वीडियो में एज लिमिट की बारे में चर्चा करेंगे और जो भी आपका डाउट है उम्र सीमा को लेकर के वो आपका क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे गैर पारा अभ्यर्थियों के लिए। आपको पता होनी चाहिए कि आपका जो वैकेंसी है दो कैटेगरी में डिवाइडेड है, एक पारा शिक्षकों के लिए और दूसरा ओपन है किसी के लिए भी जो jtet पास किया हुआ। तो इसके लिए जो न्यूनतम यानी मिनिमम एज लिमिट का डेट, रेफरेंस डेट रखा गया है मिनिमम का, वो कितना तारीख रखा गया है, एक अगस्त 2023 इसी साल का रखा गया है। और जो मैक्सिमम का रखा गया है यानी मैक्सिमम एज कब तक होनी चाहिए और कितना होनी चाहिए, उसके लिए जो आपका संदर्भ डेट यानी रेफरेंस डेट आपका रखा गया है वो कितना रखी गई है, एक अगस्त 2019 रखी गई है। तो आपको पता होनी चाहिए कि जो मिनिमम एज लिमिट है आपको टीचर बनने के लिए वो 21 साल होनी चाहिए। कितना, 21 साल, यानी कि 1 अगस्त 2023 तक अगर आपका एज 21 साल है तो आप इस वैकेंसी को भर सकते हैं और भी और भी सारे सारे चीज़ों का रूल के अकॉर्डिंग। अब हम लोग मैक्सिमम पर बात करेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा इसी पर डाउट आ रही है कि मैक्सिमम एज लिमिट क्या होगी आपका। तो मैक्सिमम एज लिमिट के लिए अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग एज है। जैसे अगर आप जनरल कैटेगरी के बारे में बात करेंगे और ईडब्ल्यूएस के बारे में बात करेंगे तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है 40 साल यहाँ लिखा गया है। क्या लिखा गया है कि 40 साल आपका होनी चाहिए। तो ये जो 40 साल है ये कब तक होनी चाहिए आपका, ये 40 साल आपका 1 अगस्त 2019 तक होनी चाहिए। अगर आपका एज आज के डेट में मान लेते हैं मान लेते हैं ये मान लीजिए आप कि 1 अगस्त 2019 को आपका एज कितना हुआ, कितना था, 40 साल, उनचालीस साल कुछ दिन कुछ महीना, उस टाइम आपका कितना एज था, 40 साल। बट अब आपका एज तो तीन साल बाद, चार साल बाद वैकेंसी आई है, तो अब आपका एज कितना हो गई है, 44 हो गई है। बट इस केस में भी आप एलिजिबल है क्योंकि आपको रेफरेंस डेट जो माना जा रहा है कब का माना जा रहा है, एक अगस्त 2019 का मांगा जा रहा है। एक अगस्त 2019 तक आपका जो मैक्सिमम एज कितना होनी चाहिए, 40 साल होनी चाहिए। अगर 1 अगस्त 2019 को आपका एज 41 इयर्स हो गया या 40 साल से पार हो गया तो आप एलिजिबल नहीं है। मैक्सिमम एज लिमिट वाले जितने भी कैंडिडेट है वे अपना एज की जो गणना है वो किस डेट को आधार मानकर करेंगे, 1 अगस्त 2019 को मानकर करेंगे, ना कि 1 अगस्त 2023 को। ये डाउट आपको नहीं आना चाहिए। यहाँ आपको क्लियर कर दिए कि अगर आप आज के डेट में आपका एज 40 साल से भी 40 साल से ज़्यादा है बट 1 अगस्त 2019 को आपका एज 40 साल था तो आप एलिजिबल है इस फॉर्म के लिए। दूसरा हम लोग बात करेंगे बी सी वन और बी सी टू के लिए। तो B C one and B C two दोनों के लिए सेम है, कितना, 42 इयर्स यानी 42 साल अगर आपका एज था 1 अगस्त 2019 को तो आप एलिजिबल है इस वैकेंसी को भरने के लिए। क्लियर हो गया, समझ में आ गया।
तो उस हिसाब से देखा जाए तो अगर आज के डेट में आपका एज अगर छियालीस साल भी है तो भी आप एलिजिबल है, क्योंकि आपका जो एज लिमिट का जो रेफरेंस डेट है वो कितना है, एक अगस्त 2019 है। दूसरा, अगर हम लोग महिला कैटेगरी की, फीमेल कैटेगरी की बात करेंगे, चाहे अनरिजर्व्ड हो, चाहे बी सी वन हो, बी सी टू हो, उनके लिए जो रखा गया है फोर्टी थ्री ईयर्स रखा गया है। तो चार साल और ऐड करेंगे आप, अगर आज की डेट में आपका एज फोर्टी सेवन ईयर्स भी है तो भी आप एलिजिबल है, क्योंकि आपका रेफरेंस डेट जो है एक अगस्त 2019 है। मैक्सिमम एज लिमिट वालों के लिए एज की गणना जो करनी है एक अगस्त 2019 को रेफरेंस डेट मानकर करना है, ये आपको समझ में आ गया। दूसरा, अगर हम लोग एससी कैटेगरीज की बात करेंगे तो 45 इयर्स और एसटी कैटेगरीज की बात करेंगे 45 इयर्स, यानी कि अगर आपका एज आज के डेट में 49 इयर्स भी है और 1 अगस्त 2019 को आपका डेट, आपका एज जो है 45 इयर्स तक था तो भी आप एलिजिबल है। इसके अलावा इसके अलावा यहाँ नीचे और एक चीज़ लिखा हुआ, उसको भी आप ध्यान से पढ़ेंगे तो और बेहतर तरीके से आपको समझ में आएगा कि सभी कोटि के जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, जो निःशक्त अभ्यर्थी है, उनको जो है पाँच वर्ष की छूट अतिरिक्त दी जाएगी। यानी यहाँ जो पैंतालीस साल लिखा हुआ यानी पचास साल हो जाएगा, पाँच वर्ष का एक्स्ट्रा मिलेगा अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट से बिलोंग करते हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटीज। तो ये तो हो गया आपका किसके लिए, जो गैर पारा शिक्षक अभ्यर्थी है उनके लिए एज लिमिट का। अगर हम लोग पारा शिक्षक के लिए एज लिमिट की बात करें कि पारा शिक्षकों को कितना एज लिमिट दिया गया है, तो पारा शिक्षकों को अधिकतम उम्र सीमा में छूट दी जाएगी, जिसमें सबसे ज़्यादा है कितना, 58 वर्ष तक का एज में आप अप्लाई कर सकते हैं, 58 इयर्स। यानी वैसे बहुत सारे पारा शिक्षक होंगे जिनका एज जो है 55, 50 क्रॉस कर गया हो, क्रॉस कर गया होगा और आज तक पारा शिक्षक ही है, क्योंकि ऐसा झारखंड में होते आया है। तो उनके लिए जो एज है 58 इयर्स रखा गया। कितना रखा गया, 58 इयर्स, अंठावन वर्ष तक आप अप्लाई कर सकते हैं, 58 इयर्स। ठीक, समझ में आ गया। ये चीज़ें बतानी थी आपको तो बता दिया आपको, क्लियर कर दिए। साथ ही कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए आप चैनल के साथ जुड़े और जितना भी डाउट है आपका वो कमेंट बॉक्स में आप कॉपी कीजिए, पेस्ट कीजिए, वो सारा का आंसर आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ जो है इसके बाद वाला जो वीडियो है, आप jharkhand NoteBook चैनल का प्लेलिस्ट में जाएंगे, jharkhand teacher recruitment वाला सेक्शन में, तो वहाँ आपको सारा चीज़ देखने को मिल जाएगा। साथ ही इसका आपका नया सिलेबस, जो सिलेबस JSSC में दिया गया है उसके बारे में भी डिस्कस कर दिया गया है। आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर देखिए कि सिलेबस वगैरह क्या है, आपको कैसे पढ़नी है, सारे के बारे में बहुत ही बेहतर तरीके से आपको बताया गया। साथ ही आपका S T S C O B C category certificate जो आपको बनाना है वो किस डेट का बनाना है ये भी आपको बता दिया गया, वहाँ भी आप जाके चेक कर सकते हैं। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए तैयारी करते रहिए और ये जो आपको मौका मिला है इसको बर्बाद जाने मत दीजिए। ये मौका बार बार नहीं मिलेगा क्योंकि हम लोग झारखंड के वासी है और झारखंड में ये सब मौका बहुत ही कम बार आती है और जाती भी है, आती है, जाती है, फिर आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है ये कैंसिल हो, ये हो, कुछ भी हो सकता है। दैट्स, ये आपको ध्यान नहीं रखना, आपको प्रिपरेशन करना है। Thank you.